हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका क्लियर स्टडी पॉइंट क्लासेस में। मैं Shivam sharma. दोस्तों, आज हम class tenth physics and chemistry के जो important question है, मैंने आपको बताया था आज हम प्रैक्टिस सेट स्टार्ट करेंगे। दोस्तों, ये प्रैक्टिस सेट आपके लिए इतने ज़्यादा इंपॉर्टेंट हैं, इतने ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि आप समझ लीजिए कि इन प्रैक्टिस सेट की अगर आप अच्छे से प्रैक्टिस कर लेते हैं तो आपके मैथ और साइंस में मैं गारंटी लेता हूँ कि 90% से नीचे नंबर आपके नहीं आ सकते, क्योंकि ये क्वेश्चन ऐसे क्वेश्चन हैं जो आपके एग्ज़ाम में 100% आने के इनके पूरे चांस रहते हैं और 100% आते भी हैं ये क्वेश्चन, और कई बार ये एग्ज़ाम में आ चुके हैं। पिछले साल, पिछले साल के 10 सालों से, पिछले 10 सालों से ये क्वेश्चन बार-बार ही रिपीट हो रहे हैं, ठीक है। और इस बार भी इन क्वेश्चनों के एग्ज़ाम में आने के बहुत ज़्यादा चांस हैं। अगर आप इन क्वेश्चनों को कर लेते हैं तो आपको ना तो सैम्पल पेपर पढ़ने की ज़रूरत है, ना अनसोल्व पेपर, ना मास्टरमाइंड, ना कुछ पढ़ने की आपको ज़रूरत नहीं है। बस इन क्वेश्चनों को आप अच्छे से सॉल्व कर लीजिए। मैं आपको क्वेश्चन बता रहा हूँ और आपको समझा भी रहा हूँ कि आपने क्वेश्चन कैसे करने हैं। पूरा आपका बेसिक कंसेप्ट क्लियर करूँगा, एक एक चीज़ आपको अच्छे से समझा दूंगा। आप क्वेश्चनों को ध्यान से देखें, ध्यान से समझें कि आपको क्या बात समझाई जा रही है। क्लास टेंथ हिंदी मीडियम और इंग्लिश मीडियम दोनों के लिए ही मैंने ये क्वेश्चन बनाया है। ऐसा ना समझें कि सिर्फ हिंदी मीडियम सिर्फ इंग्लिश मीडियम, ऐसा कुछ नहीं है, दोनों के लिए ही ये क्वेश्चन है। उत्तराखंड बोर्ड वाले और CBSE board वाले दोनों ही इन क्वेश्चनों को देख सकते हैं। UK board वालों के लिए तो ये बहुत ज़्यादा ही बेनिफिट होने वाला है, ठीक है। प्रैक्टिस सेट, जैसा कि हमने कल आपको बताया था कि आज 20 तारीख को हम पहला सेट अपना अपलोड करेंगे, तो पहला सेट हमने आज उठा लिया है, जिसमें हम लेंगे electricity and periodic table, in Hindi में बात करें तो विद्युत धारा, और दूसरा हमारा जो होगा वो होगा आवर्त सारणी और तत्वों का आवर्त वर्गीकरण जो है वो हमारा चैप्टर है। इन दोनों से मैंने important question लिए हैं, इसके बाहर आपका कुछ नहीं आएगा। मैंने रिड्यूस सिलेबस के अकॉर्डिंग ही क्वेश्चनों को लिया है। इन क्वेश्चनों को अगर आप कर लेते हैं तो मेरी गारंटी है कि आप नाइन्टी प्ल-, नाइन्टी प्लस नंबर मैथ और साइंस में 100% गेन कर लेंगे, इससे परसेंट नीचे आपकी नहीं गिरेगी। ये इसका मैं आपको विश्वास दिलाता हूँ। आप वीडियो को ध्यान से देखें, चैनल पे नहीं है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को भी प्रेस कर लें, जिससे आपको इसी तरह की लेटेस्ट अपडेट मिलती रहे। जैसा कि आपको टाइम टेबल सीरीज़ मैंने डाल दी है कि आपके टेस्ट कब कब होंगे, प्रैक्टिस सेट आपके कब कब अपलोड किए जाएंगे और उनकी टाइमिंग क्या रहेगी। आपको सब्जेक्ट वाइज मैंने वीडियो डाल रखी है, उस वीडियो का डिस्क्रि-, जो लिंक है आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, या आप इस वीडियो के आई बटन पर क्लिक कर लीजिएगा, आपको उसका लिंक मिल जाएगा। आप उस वीडियो को भी देख सकते हैं, अपने टेस्ट सीरीज़ को भी नोट कर सकते हैं, ठीक है। इस वीडियो में हमने 20 से 22 क्वेश्चन ले रखे हैं, जिसमें से 6-7 क्वेश्चन आपके केमिस्ट्री के रहेंगे और 15 से 16 क्वेश्चन आपके किसके <laughs> सॉरी <coughs> फिजिक्स के रहेंगे, ठीक है। तो वीडियो में मेरे साथ लास्ट तक जरूर बन रहा है, वीडियो को स्किप ना करें, कहीं स्क्रीनशॉट लेके आप वीडियो को छोड़ दें बीच में तो वो आपके लिए बेनिफिट नहीं है। आपको एक एक चीज़ कंसेप्ट क्लियर कर किया जाएगा कि कैसे कैसे आप इन क्वेश्चनों को सॉल्व करेंगे, ठीक है। तो आइए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। देखो पह-, ऊपर हमने लिख रखा है physics class tenth physics and chemistry practice set first electricity and periodic table, यानी भौतिक विज्ञान और रसायन विज्ञान दोनों के ही हमने क्वेश्चन ले रखे हैं। प्रैक्टिस सेट फर्स्ट है हमारा। देखो फर्स्ट क्वेश्चन आप देखेंगे भौतिक विज्ञान का।
देखो लिखा है डिफाइन यानी परिभाषित कीजिए। पहला जो हमारा कंसेप्ट रहेगा विद्युत धारा क्या है, विद्युत धारा को आप डिफाइन करेंगे यानी परिभाषित करेंगे विद्युत धारा क्या होती है। दूसरा लिखेंगे कि विद्युत धारा का मात्रक क्या होता है। ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आप ध्यान से समझेंगे इन क्वेश्चनों को। देखो पहले वाले क्वेश्चन में आपने क्या करना है, ध्यान से समझेंगे। पहले वाले आपने बताना है कि विद्युत धारा क्या है, विद्युत धारा की परिभाषा आप लिखेंगे पहले वाले में। सेकंड वाले में बताएंगे सिर्फ आप विद्युत धारा का मात्रक क्या होता है। इसमें आपको डेफिनेशन लिखने की यानी परिभाषा लिखने की ज़रूरत नहीं है, खाली परिभाषा आप इस वाले में लिखेंगे। जब तक आपसे कहा ना जाए कि उसका मात्रक लिखो, आपको मात्रक लिखने की ज़रूरत नहीं है। अपना एक्स्ट्रा एफर्ट ना दिखाएं, जितना ही पूछा जाए सिर्फ उतना ही लिखें, तभी आपको अच्छे नंबर मिलेंगे। अपनी तरफ से फालतू की इन्फॉर्मेशन उसमें लॉगिन ना करें, ठीक है। अपने फालतू की इन्फॉर्मेशन उसमें ना लिखें। अगर आपसे सिर्फ परिभाषित पूछा जाता है तो आप उसकी नॉर्मल परिभाषा लिखिए और उसका फॉर्मूला लिख दीजिए, बस बात खत्म। अपने मन से नहीं लिखेंगे कि ये एक हमारी क्या स्केलर क्वांटिटी होती है, ये होता है, वो होता है, कुछ लिखने की ज़रूरत नहीं। जितना आपसे पूछा जाए, जितने वर्ड में क्वेश्चन करता है उतने वर्ड में ही आप उसका आंसर दें तो आपके लिए बहुत ज़्यादा बेनिफिट रहेगा। थर्ड वाला पार्ट देखें, इलेक्ट्रोस्टैटिक पोटेंशियल। देखो ये काफ़ी कंफ्यूजिंग लैंग्वेज है, कई बच्चे इसमें बहुत ज़्यादा परेशान हो जाते हैं विद्युत विभव और विद्युत विभवांतर में। ये चीज़ मैंने आपको क्लियर कर दिया है, विद्युत विभव हो गया और विद्युत विभवांतर हो गया, ये दोनों अलग अलग कंडीशन हैं, इन दोनों की डेफिनेशन भी अलग है, ठीक है। होता दोनों में धनावेश के लिए ही है कि हम जो हमारा विद्युत विभव होगा, विद्युत विभव में हम क्या करते हैं, अनंत से किसी धनावेश को हम क्या लाते हैं, विद्युत क्षेत्र के भीतर लाने में जो काम करते हैं वही हमारा क्या होता है, विद्युत विभव होता है। और विभवांतर आपका क्या होगा कि एक पॉइंट से दूसरे पॉइंट तक किसी धनावेश को ले जाने में जो हमें काम करना पड़ता है वही हमारा क्या होता है, विद्युत विभवांतर होता है, ठीक है। ये दो डेफिनेशन है, आप विभव और विभवांतर में अंतर समझ गए होंगे। हमारा जो विभवांतर है उसमें हम एक पॉइंट से दूसरे पॉइंट तक किसी धनावेश को ले जाते हैं, बट जो आपका विद्युत विभव होगा यानी इलेक्ट्रोस्टैटिक पोटेंशियल जिसे बोलते हैं इंग्लिश में, उसमें क्या होता है कि इन्फिनिटी यानी अनंत से विद्युत क्षेत्र के भीतर यानी इलेक्ट्रिक फील्ड के अंदर तक किसी धनावेश को लाने में जो हमें काम करना पड़ता है वही हमारा क्या कहलाता है, इलेक्ट्रोस्टैटिक पोटेंशियल कहलाएगा या विद्युत विभव कहलाएगा। थोड़ा सा कंफ्यूजिंग लैंग्वेज है, उस चीज़ को आप समझ लेंगे अच्छे से। विद्युत विभव और विद्युत विभवांतर दोनों अलग अलग चीज़ें, एक ना समझे, परिभाषा में थोड़ा सा डिफरेंस है, ठीक है। हाँ, एक चीज़ मैं आपको बता देता हूँ, यहाँ पे देखो मैंने कई बार वीडियो में भी क्लियर कर रखा है। यहाँ लिखा है ऐसा unit of electric static potential यानी विद्युत विभव का मात्रक क्या होता है। देखो एक चीज़ को आप यहाँ जरूर समझेंगे, विद्युत विभव और विद्युत विभवांतर दोनों का मात्रक सेम होता है, कोई उसमें अंतर नहीं होता। विद्युत विभव का मात्रक भी वोल्ट होता है और विद्युत विभवांतर का मात्रक भी क्या होता है, वोल्ट ही होगा। आइए देखते हैं अपने दूसरे क्वेश्चन को, कोई डाउट हो तो कमेंट करके जरूर बताएं, क्लियर किए जाएंगे सारे डाउट आपके। देखो बहुत ही बढ़िया क्वेश्चन आया है, हर बार एग्जाम में आने वाला क्वेश्चन है ये आपका जो है draw the electric circuit diagram यानी विद्युत परिपथ का आपने क्या बनाना है, चित्र बनाना है। ये एक अलग क्वेश्चन है, ये एक अलग क्वेश्चन है, ठीक है। मैंने दोनों को एक साथ ही ज्वाइन कर दिया है, आप समझेंगे कैसे समझना है इसे। पहले आपको सिर्फ इतना पूछेगा कि draw the electric circuit diagram, यानी विद्युत परिपथ का चित्र बनाइए। एक नंबर में आने वाला क्वेश्चन है ये कि विद्युत परिपथ का क्या बनाएं, आप चित्र बनाएं। तो विद्युत परिपथ का चित्र आप जब बनाएंगे तो उसमें सबसे मेन चीज़ मैं आपको बता देता हूँ आपने क्या क्या चीज़ें इनके बीच में इंक्लूड करनी है। सबसे पहले आप एक कुंजी को यानी की को लेंगे, दूसरा आप एक बैटरी के सिंबल को लेंगे और उसके बाद आप करंट की डायरेक्शन को दिखाएंगे। फिर उसके बाद आप क्या लेंगे, एक बल्ब को जोड़ेंगे उसमें, फिर उसके बाद अमीटर को जोड़ेंगे। फिर हो सके तो बल्ब के नीचे आप क्या करेंगे, बल्ब के जैसे मान लीजिए आपने इस तरीके से बल्ब को जोड़ दिया यहाँ पे, सॉरी दोबारा से बना लेते हैं। जैसे मान लीजिए आपने यहाँ पे इस तरीके से बल्ब को आपने इस तरीके से जोड़ा, तो कोशिश ये करिएगा कि यहाँ पे वोल्ट मीटर को भी आप क्या कर लें, ऐड कर लें, ठीक है। और यहाँ पे आपका मीटर, सॉरी यहाँ पे आपका क्या आ जाएगा, मीटर आ जाएगा, ठीक है। इस तरीके से आप इसको क्या कर लेंगे, जोड़ लेंगे। यहाँ पे मीटर आ जैसे यहाँ से बैटरी का सिंबल लगा के आप इस तरीके से बैटरी या सेल जो भी आप जोड़ना चाहें वहाँ जोड़ सकते हैं। थोड़ा अब यहाँ पे क्लियर नहीं हो पाएगा, आपको किताब से भी देख सकते हैं, आपको अच्छे तरीके से डायग्राम मिल जाएगा। आप इस चीज़ का ध्यान रखें कि वोल्ट मीटर को भी आप ज़रूर जोड़ लें, जिससे आपको पता चल सके कि सर्किट के अंदर हमारा करंट फ्लो हो रहा है या नहीं हो रहा, कितना पोटेंशियल हमारा आ रहा है उसके अंदर, आपको ये पता, यानी विद्युत विभवांतर उसमें कितना है, विद्युत विभव या विभवांतर आप दोनों वोल्ट मीटर की सहायता से आप पता कर सकते हैं उसका, ठीक है। ये चीज़ आप समझ गए होंगे। डायग्राम में क्या क्या चीज़ें आपको इंक्लूड करनी है। पहले आपने इसको देखना है, की को देखना है, दूसरा आपने बैटरी को देखना है, फिर करंट के डायरेक्शन को डिनोट करना है आपने, यानी बताना है करंट की डायरेक्शन हमारी किस तरफ से होती है। तीसरा आप देखेंगे बल्ब का साइन जो आप बनाएंगे कि सर्किट के अंदर हमारा बल्ब का होना बहुत ज़रूरी है, उसके बाद अमीटर का होना ज़रूरी है, ठीक है। ये चीज़ें आपको तो बिल्कुल इंक्लूड करनी है। अगर वोल्ट मीटर आप नहीं भी लगाते हैं तो भी कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, बट कोशिश ये करिएगा कि वोल्ट मीटर को भी क्या करें, इसमें ज्वाइन कर लें, ठीक है। इसके अलावा आपको सर्किट के डायग्राम के अंदर कोई और आलतू फालतू की चीज़ें इंक्लूड करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, जोड़ने की ज़रूरत नहीं है। सर्किट का डायग्राम आपका यहीं पर क्लियर हो जाता है। उसके बाद आप आ जाएंगे, यहाँ पर देखेंगे आप लिखा है used symbol in electric circuit, यानी विद्युत परिपथ में प्रयोग होने वाले प्रतीकों को बनाइए। विद्युत परिपथ में जो हमारे प्रतीक यूज़ किए जाते हैं, जैसे बल्ब का सिंबल क्या है, यानी बल्ब का निशान क्या होता है, बल्ब का प्रतीक क्या होगा, विद्युत <clears throat> बैटरी का प्रतीक, बैटरी का प्रतीक क्या होगा आपका, और वोल्ट मीटर का जो प्रतीक होगा वो आपका क्या होगा, ठीक है। यहाँ पे समझा रहा हूँ मैं आपको, देखो ध्यान से देखोगे। पहले आपने बैटरी का निशान बनाना है, फिर बल्ब का बनाना है, फिर वोल्ट मीटर का बनाना है, फिर स्विच या प्लग कुंजी, क्लोज्ड की बात कर रहा है यानी बंद कुंजी आपने बनानी है, जो की आपकी रहेगी वो क्या होगी, बंद रहेगी, ओपन नहीं रहेगी, क्लोज वाली रहेगी। इस चीज़ का आप ध्यान रखेंगे। देखो बैटरी और सेल में बहुत ज़्यादा डिफरेंस है। मैंने आपको उस दिन भी बताया था कि कई सेलों को जोड़ के हम बैटरी बनाते हैं, तो बैटरी का सिंबल आप ध्यान से देख लेंगे, कंफ्यूज ना होएं। इस तरीके से आप बैटरी का सिंबल बनाएंगे, इस तरीके से, और ये ये आपका बैटरी का सिंबल रहेगा। जो बड़ी वाली साइड होती है हमेशा पॉजिटिव और छोटी वाली साइड आपकी नेगेटिव रहेगी। इस तरीके से आप ध्यान रखेंगे। बल्ब का, वोल्ट मीटर का और क्लोज की का सिंबल आप सबको पता है, वो आप आसानी से बना लेंगे। जो थोड़ा टफ टफ था वो मैंने आपको समझा दिया है, ठीक है। बहुत ही बढ़िया क्वेश्चन है। आप इन क्वेश्चनों को अगर कर लेते हैं तो मैं गारंटी देता हूं कि आप फिजिक्स में मार नहीं खाएंगे। नहीं, electricity चैप्टर आपका इतना इंपॉर्टेंट है कि आपको ये अच्छे खासे न्यूमेरिकल से और आपकी डेफिनेशन से अच्छे खासे नंबर दे के जाता है। थर्ड क्वेश्चन आप देखेंगे यहाँ पे ओम्स लॉ, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपका। कौन सा ओम्स लॉ का ये important question है, इसको तो आप बिल्कुल भी छोड़े ना। इसी का न्यूमेरिकल भी आता है, इसी की डेफिनेशन भी आती है। इससे जुड़ा हुआ आपका अगला क्वेश्चन है वी आई ग्राफ। जो वी आई ग्राफ होता है वो ओम्स लॉ के अकॉर्डिंग ही बनाया जाता है। वी आई ग्राफ आपका किसके अकॉर्डिंग बनाया जाएगा, यानी वी आई ग्राफ यहाँ लिखा है, देखो ओम का नियम को परिभाषित कीजिए, हिंदी मीडियम वाले लिखेंगे ओम के नियम को परिभाषित कीजिए। और उसके बाद चौथा क्वेश्चन है वी आई ग्राफ को निरूपित कीजिए, यानी वी आई ग्राफ जो आपका बनाया जाता है ओम्स लॉ के लिए उसको आप कैसे निरूपित करेंगे, ये चीज़ आप किताब में देखेंगे। हालांकि इससे पहले मैंने अपना वीडियो भी डाल रखा है, पूरा electricity चैप्टर का पूरा वीडियो बिल्कुल अच्छे से कंसेप्ट के थ्रू मैंने क्लियर कर रखा है। आप पूरा वीडियो देखिए, आपको हंड्रेड परसेंट क्लियर हो जाएगा, आपके मन में एक ज़रा सा भी डाउट नहीं रहेगा <clears throat> कि हमने इनको कैसे करना है। मैंने electricity की पूरी वीडियो बना के डाल रखी है, ठीक है। आप आसानी से उनको समझ सकते हैं, एक एक चीज़ आप अच्छे से क्लियर कर लेंगे, ठीक है। ये दो क्वेश्चन आप, आपके चार क्वेश्चन यहाँ पे क्लियर हो चुके हैं, बहुत ही बढ़िया क्वेश्चन है, ठीक है। आगे आ जाएंगे आप, यहाँ पे देखेंगे, हम यहाँ देख लेते हैं, यहाँ लिखा है डिफाइन वन ओम, यानी एक ओम को क्या करना है आपने परिभाषित करना है, ठीक है। एक ओम यानी इस ओम को आपने परिभाषित करना है, बिल्कुल अच्छे से आपको डेफिनेशन की बता दी गई है। यहाँ पे आप क्वेश्चन को समझें, आपने करना क्या है। यहाँ पे खाली आपने एक ओम को परिभाषित करना है, रेसिस्टेंस की डेफिनेशन आपने नहीं, यानी प्रतिरोध की परिभाषा आपने नहीं लिखनी है, इस चीज़ का ध्यान रखिएगा। कहीं प्रतिरोध वगैरह आप यहाँ पे पेल पाल के आ गए तो आपका गलत हो जाएगा, सिर्फ आपने एक ओम को बताना है। वन ओम, देखिए मैं यहाँ समझा देता हूँ, वन ओम यानी V is equal to आपका होता है I R, तो R is equal to यानी one ohm is equal to हो जाए one V upon one A, यानी एक वोल्ट बट्टे एक एम्पियर। इस चीज़ को यानी अगर किसी <clears throat> परिपथ को या किसी भी चालक को अगर आप एक वोल्ट का क्या देते हैं, विभवांतर देते हैं, तो उसमें प्रवाहित होने वाली धारा कितनी होगी, एक एम्पियर होगी। तो आप कह सकते हैं कि उस परिपथ या चालक का जो कंडक्टर है आपका, उसका प्रतिरोध कितना होगा, एक ओम होगा। इस तरीके से आप इसको परिभाषित करेंगे, ठीक है। अगला आ जाइए, अगला आपका है परिवर्तनशील प्रतिरोध क्या होते हैं, ठीक है। परिवर्तनशील प्रति परिवर्तनशील को आप क्या बोलेंगे, वेरिएबल रेजिस्टेंस। वेरिएबल का मतलब अलग-अलग तरह के रेजिस्टेंस जो होंगे उनको आप परिभाषित करेंगे। यानी आप क्या करेंगे, किसी परिपथ में अगर अलग-अलग प्रतिरोधों को क्या कर दे, जोड़ दे, तो आपके वो क्या कहलाता है, वेरिएबल रेजिस्टेंस होता है, ठीक है।
जिसको आप रोस्टेड वो भी कहते हैं, रोस्टेड भी कहते हैं, ठीक है। उसके बाद आप आ जाएंगे, यहाँ लिखा है देखो ऊष्मा का अच्छा चालक क्या है, यहाँ पे आपने बताना है ऊष्मा का अच्छा चालक कौन है जिसमें हम आसानी से क्या कर सकें, करंट फ्लो कर सकें, हीट फ्लो कर सकें, ठीक है। तो आप इसमें कॉपर सिल्वर आप ये सब डाल सकते हैं, आयरन भी आपका हो जाएगा, बट आप इसमें कॉपर और सिल्वर को ही लेके चलना, ठीक है, यानी किसमें कॉपर और चांदी को ही लेके आप चलेंगे, ठीक है। उसके बाद आपका आ गया है चालक का प्रतिरोध। यहाँ पे देखेंगे explain factor on which resistance depend conductor depend, यानी कह रहा है कि हमने <coughs> बताना है चालक का प्रतिरोध किन किन कारणों पर निर्भर करता है, यानी जो किसी कंडक्टर के अंदर हम रेजिस्टेंस लगाएंगे वो कंडक्टर की कौन कौन सी प्रॉपर्टीज़ पे क्या करेगा, डिपेंड करेगा। इस चीज़ को आपने बताना है। जैसा कि मैंने आपको बताया था कि कंडक्टर की लेंथ हो गई, कंडक्टर का एरिया हो गया, यानी किसका क्रॉस सेक्शन एरिया कितना है और हमारा कंडक्टर का मटेरियल कैसा है, यानी जो चालक है उसका जो हमारे प्रकृति है वो कैसी है, उसका नेचर कैसा है, इस चीज़ पे भी आप क्या करेंगे, डिपेंड करेगा। जो हमारा प्रतिरोध होता है इन चीज़ों पर डिपेंड करता है। उसके बाद अगला वाला क्वेश्चन आप देखेंगे, prove the resistor in parallel combination, यानी प्रतिरोधों के समांतर क्रम संयोजन के लिए आपने क्या करना है, सूत्र का निगमन करना है। इसमें आप क्या करेंगे, सबसे पहले आप बताएंगे कि समांतर क्रम संयोजन क्या होता है, उसकी भाषा लिखेंगे आप, परिभाषा। उसके बाद इसका डायग्राम बनाएंगे, फिर आप लिखेंगे कि इसमें कौन सी चीज़ आपकी कांस्टेंट रहती है, कौन सी आपकी कांस्टेंट नहीं रहती। जैसा कि जो आपका पैरेलल कॉम्बिनेशन है, इसमें जो आपका वी होगा यानी जो वोल्टेज होती है वो आपकी क्या रहेगी, कांस्टेंट रहती है, मैं आपको बता रहा हूँ, यानी स्थिर रहेगी, उसमें कोई भी परिवर्तन नहीं किया जाता। हर प्रतिरोध में आपकी जो क्या होगी, वोल्टेज समान रहती है। इसमें आपका करंट क्या होगा, चेंज होता रहता है, इस चीज़ का आप ध्यान रखेंगे। हर प्रतिरोध के लिए अलग अलग करंट जाएगा और प्रतिरोध भी क्या रहेंगे, चेंज रहेंगे, इस चीज़ को आप ध्यान रखेंगे। दसवां वाला आप देखेंगे विद्युत शक्ति। देखो यहाँ पे देखेंगे आप विद्युत शक्ति क्या है, इलेक्ट्रिक पावर जिसे आप बोलते हैं, इसकी आपने सिर्फ यहाँ परिभाषा लिखनी है। उसके बाद यहाँ पे आ गया कि आप एक वोल्ट को क्या करेंगे, परिभाषित, एक वोल्ट, वोट और वोल्ट में अंतर समझ लें। एक वाट जो होता है ये एक वाट है, वॉट का मतलब हो गया जो आपकी जो पावर की एसआई यूनिट यानी विद्युत शक्ति की जो आपकी एसआई मात्रक होता है वो हमारा वाट होता है। ये वोल्ट नहीं है, आप इस चीज़ का ध्यान रखेंगे, ये वोल्ट नहीं है, ये वोल्ट नहीं है, ये वॉट है। यहाँ पे देखें W A T T, English में भी देख लें और हिंदी में भी देख लें, वाट लिखा है, वोल्ट नहीं लिखा है। यहाँ पे हिंदी में इसे आप क्या लिखते हैं, वोल्ट लिखते हैं, यहाँ वोल्ट नहीं लिखा है, वाट लिखा है। तो आप खाली एक वॉट को परिभाषित करेंगे। वॉट को परिभाषित करने के लिए आप यहाँ लिख सकते हैं पी इज इक्वल टू क्या होता है, वी आई लिख सकते हैं, या P is equal to W upon वो भी लिख सकते हैं आप, ठीक है। आगे देखेंगे आप यहाँ पे ट्वेल्थ वाला जो क्वेश्चन है आपका, name the device that help to maintain a potential difference across a conductor. हमने उस युक्ति का नाम बताना है जो चालक के अंदर विद्युत विभवांतर यानी पोटेंशियल डिफरेंस को बनाए रखने में हमारा क्या करती है, मदद करती है, यानी हेल्प करेगी जो हमारी, ठीक है। हमें ऐसी डिवाइस का नाम बताना है जो किसी कंडक्टर के अंदर हमारी क्या करेगी, पोटेंशियल डिफरेंस को बनाए रखने में यानी मेंटेन रखने में क्या करेगी, हमारी मदद करेगी। तो आप उस चीज़ को आप ध्यान रखेंगे, उसको बनाए रखने का इसका आंसर आपका होगा सेल या बैटरी, ठीक है। इसका आंसर भी मैंने आपको बता दिया, वो क्या होगा आपका, सेल या बैटरी।
उसके बाद बहुत ही बढ़िया क्वेश्चन आपका आ चुका है, देखेंगे। इस तरह आप सारे आपके न्यूमेरिकल आ गए हैं। न्यूमेरिकल को आप ध्यान से समझ लीजिए कितने इंपॉर्टेंट आपके लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है ये आपको समझना। How can three resistor of two ohm three ohm and six ohm be connected to give a total resistance four ohm and one ohm यानी कह रहा है हम इन तीन रेसिस्टेंस को, यानी जो हमें तीन प्रतिरोध दे रखे हैं, तीन प्रतिरोधों को हम किस प्रकार संयोजित करें, यानी किस कॉम्बिनेशन में जोड़ें कि उनका टोटल रेसिस्टेंस पहली कंडीशन में आपका कितना आना चाहिए, चार आना चाहिए और दूसरे में क्या आना चाहिए, एक ओम आना चाहिए। देखो यहाँ लिखा हुआ है दो ओम, तीन ओम और चार ओम के तीन प्रतिरोधों को किस प्रकार संयोजित संयोजित करेंगे कि उनका कुल प्रतिरोध कितना आ जाए, पहले का चार ओम आना चाहिए और दूसरे का एक ओम आना चाहिए, ठीक है। इसी, इसको आप सॉल्व करेंगे, जहाँ यहाँ पे आपको दिक्कत लगी आप कमेंट करके बताएंगे, पूरी हेल्प आपकी यहाँ की जाएगी, ठीक है। यहाँ पे देखेंगे फोर्टीन वाले में आप देखेंगे यहाँ पे फोर्टीन वाले में बोला है compute the heat generated while transferring ninety six thousand coulomb of charge in one hours one hour through a potential difference fifty volt. यानी कह रहा है एक घंटे में पचास वोल्ट विभवांतर से, यहाँ पे देखेंगे नाइन्टी सिक्स थाउजेंड कुलाम आवेश को स्थानांतरित करने में ऊष्मा उत्पन्न परि, उत्पन्न ऊष्मा परिकलित कीजिए। यानी कह रहा है कि अगर एक घंटे में अगर हम 50 वोल्ट का विभवांतर दें किसी चीज़ को तो वो क्या करेगी, 96,000 कुलाम के आवेश को एक जगह से कहाँ करेगी, दूसरी जगह पे स्थानांतरण करेगी। तो उसको स्थानांतरण करने में हमारी कितनी ऊष्मा क्या होगी परिकलित, यानी कितनी ऊष्मा वहाँ पे उत्पन्न होगी, ये हमें बताना है यहाँ पे, ठीक है। कितनी ऊष्मा क्या हो जाएगी हमारी पैदा हो जाएगी, इस चीज़ को आपको यहाँ बताना है। यानी नौ नाइन्टी सिक्स थाउजेंड कुलाम आवेश को एक स्थान से दूसरे स्थान तक भेजने में जो हमारी ऊष्मा उत्पन्न होती है, कब, एक घंटे में जब हम किसी चीज़ को कितना 50 वोल्ट का क्या दें पोटेंशियल डिफरेंस, यानी आप क्या कहते हैं वोल्टेज दें, तो उससे हमारी एक घंटे में कितना ऊष्मा निकलेगी, इस चीज़ को आपने क्या करना है बताना है, ठीक है। इस चीज़ को आप क्लियर करेंगे, ठीक है। अगला वाला क्वेश्चन आप देखेंगे, सारे सॉल्यूशन आपको मिलेंगे, अभी खाली आपको क्वेश्चन बताए जा रहे हैं, इनके सॉल्यूशन भी आपको मिल जाएंगे। अगला लिखा है an electric iron of resistance 20 ohm take a current 5 ampere, calculate the heat developed in thirty second. यानी कह रहा है कि 20 ओम प्रतिरोध की कोई विद्युत इस्त्री, विद्युत इस्त्री मतलब प्रेस जो आपके कपड़े में प्रेस करने के आप जो घर में घरों में आपके है, ठीक है, इस्त्री जिससे आप कपड़े प्रेस करते हैं, विद्युत इस्त्री 5 एम्पियर विद्युत धारा लेती है, यानी 20 ओम के प्रतिरोध की कोई, यानी किसी भी प्रेस का जो आपका रेसिस्टेंस है, आयरन जो है आपकी घरों में कपड़े प्रेस करने वाली, उसका जो है जो रेसिस्टेंस है यानी प्रतिरोध है वो 20 ओम है। अगर आप उसे 5 एम्पियर की धारा प्रवाहित करते हैं तो 30 सेकंड के अंदर उसमें कितनी ऊष्मा क्या हो जाएगी, उत्पन्न हो जाएगी। आपने ये बताना ऊष्मा की आपने क्या करनी है, गणना करनी है कब, 30 सेकंड के अंदर उसमें कितनी ऊष्मा आ जाएगी, ठीक है। उसके बाद आप यहाँ देखेंगे बहुत ही बढ़िया क्वेश्चन है फिजिक्स का, ये लास्ट क्वेश्चन है आपका sixteen question. An electric motor take five ampere from two two twenty volt line, determine the power of the motor and energy consumed in it in two two hour, ठीक है, यानी दो घंटे में वो कितनी एनर्जी कंज्यूम्ड करेगा। ये देखो लिखा है, कोई विद्युत मोटर 220 वोल्ट के विद्युत स्रोत से क्या है, पाँच एम्पियर की धारा लेता है। यानी कह रहा है कि किसी विद्युत मोटर को हमने 220 वोल्टेज वाले स्रोत विद्युत स्रोत से जोड़ दिया है, जिससे क्या हो रहा है, उसे पाँच एम्पियर का क्या मिल रहा है, विद्युत धारा यानी करंट मिल रही है। मोटर की शक्ति को निर्धारित कीजिए, यानी मोटर की शक्ति यानी पावर बतानी है, एनर्जी बतानी है, उसमें कितनी एनर्जी हमारी क्या होगी निर्धारित की जाएगी। तथा दो घंटे में मोटर द्वारा उपभुक्त ऊर्जा परिकलित कीजिए। यहाँ पे हमारी कितनी एनर्जी उसमें क्या हो रही है, कंज्यूम्ड हो रही है, ये आपको बताना है। दो घंटे के अंदर वो कितनी ऊर्जा निकाल देगा, यानी उसमें ऊर्जा कितनी खर्च होगी। ठीक है, अगला आ जाता है आपका केमिस्ट्री का पोर्शन। फिजिक्स वाला क्वेश्चन आपके कंप्लीट हो चुके हैं। केमिस्ट्री के क्वेश्चन बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, देखेंगे आप difference between Mendeleev's periodic table and modern periodic table, यानी कह रहे हैं मेंडलीव आवर्त सारणी एवं आधुनिक आवर्त सारणी में क्या मैं अंतर बताओ, यानी मेंडलीव जो की जो आवर्त सारणी है और उसके बाद जो आपकी आधुनिक आवर्त सारणी है उन दोनों में क्या अंतर है आपको इसको बताना है। बिल्कुल अच्छे से आप करेंगे। दूसरा आपका लिखा है यहाँ पे कि एक्सप्लेन, सॉरी दोबारा देख लेते हैं, लाइन टेढ़ी भाग रही है। Explain Mendeleev's periodic table and classify feature and limitation of Mendeleev's periodic table. Mendeleev की मूल आवर्त सारणी क्या है, इसके प्रमुख लक्षण बताइए। प्रमुख लक्षण क्या आप इस अंदर आप इसके फीचर्स भी लिखेंगे, यानी इसके उद्देश्य आएँगे और इसकी क्या सीमाएँ हैं आप इसको भी इसके अंदर लिखेंगे। ठीक है, इस चीज़ का ध्यान रख लेना। इसके प्रमुख लक्षण का मतलब क्या हो गया, इसके उद्देश्य और इसकी सीमाएँ आप दोनों इसके अंदर लिखेंगे। यहाँ पे देखो फीचर का मतलब आपका उद्देश्य हो गया, लिमिटेशन का मतलब इसकी सीमाएँ हो गई है, इसको आप ज़रूर लिखेंगे, समझ गए हो आप। उसके बाद आ गया है आपका third question, explain Dobereiner triads, यानी डोबेराइनर ने अपने जो ट्रिएट्स दिए थे इनको उनको उनके बारे में उसने क्या बताया था, इस बारे में आपको बताना है कि उसके ट्रिएट्स क्या थे, डोबेराइनर के तरीके क्या है समझाइए। आपको उनको क्या करना है, एक्सप्लेन करके समझाना है। ये आपका दो नंबर में या कभी-कभी एक नंबर में भी क्वेश्चन पूछ लेता है, तो आप आराम से इसको ईजिली पढ़ सकते हैं। डोबेराइनर का कहना क्या था कि अगर आप किन्हीं तीन आइटम्स को यानी तीन परमाणु को ले रहे हैं, तीन परमाणु को अगर आप ले रहे हैं तो पहले परमाणु और तीसरे परमाणु का जो औसतन क्या आएगा, जो उनका औसतन अणुभार आएगा यानी मास बोलते हैं जिसे आप अणुभार आएगा, वो क्या होगा, ला फर्स्ट वाले और तीसरे वाले का जो औसत अणुभार होगा वो बीच वाला जो हमारा परमाणु होगा उसके अणुभार के क्या होगा, बराबर होगा। ये डोबेराइनर के ट्रेट से ये आपको मैं बता चुका हूँ। ठीक है, यहाँ पे देखेंगे व्हाट इज़ एटॉमिक साइज, यानी परमाणु आकार क्या है, इसके बारे में आप लिखेंगे। ठीक है, कुछ नहीं करना है, एक नंबर का क्वेश्चन है, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है। परमाणु आकार क्या है इसके बारे में आप बताएंगे। ठीक है, उसके बाद यहाँ पे देखेंगे आप, उसके बाद आप यहाँ देखेंगे ठीक है, इसके बाद आप यहाँ देखेंगे व्हाट इज़ इलेक्ट्रोनेगेटिविटी, यानी विद्युत ऋणात्मकता से आप क्या समझते हैं। बहुत ही बढ़िया क्वेश्चन है, ठीक है, बहुत ही बढ़िया क्वेश्चन, ठीक है। विद्युत, व्हाट इज़ इलेक्ट्रोनेगेटिविटी, विद्युत ऋणात्मकता से आप क्या समझते हैं। इस क्वेश्चन को आप करेंगे, अच्छे से करेंगे, आपको वीडियो का सॉल्यूशन, हर एक क्वेश्चन का सॉल्यूशन बहुत अच्छे से समझाया जाएगा। अभी आप खुद से कोशिश करेंगे क्वेश्चनों को ढूँढने की, फिर कमेंट करके बताएंगे कि आपको कौन से क्वेश्चन नहीं मिले हैं, कौन से क्वेश्चन आपको अच्छे से क्लियर नहीं हुए हैं। उसके बाद हम आपको सॉल्यूशन इस वीडियो का आपको अपलोड कर देंगे। कल या परसों में इन सब का सॉल्यूशन आपको अपलोड कर दिया जाएगा, क्योंकि सॉल्यूशन इसका काफ़ी लंबा चौड़ा जाएगा, इसलिए थोड़ा टाइम लगेगा, तो आपको सॉल्यूशन मिल जाएगा, ठीक है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। 25 तारीख को आपका नेक्स्ट प्रैक्टिस सेट का टेस्ट रहेगा, उसकी वीडियो भी हम 25 तारीख को अपलोड करेंगे। उससे पहले आपको इन सब के सॉल्यूशन आसानी से कल या परसों में आपके अपलोड कर दिए जाएंगे। टेंशन ना लें, पॉसिबिलिटी यही है कि कल या शाम को आपको इसके सॉल्यूशन मिल जाएगा, नहीं तो मंडे शाम को आपको इसका सॉल्यूशन दे दिया जाएगा। बिल्कुल टेंशन ना लें किसी भी चीज़ की, ठीक है। उसके बाद अगला क्वेश्चन हमारा आ गया है, इस वीडियो का लास्ट क्वेश्चन है हमारा, ठीक है। इस क्वेश्चन में आप देखेंगे लिखा है an atom has electronic configuration 287, ठीक है, what the atomic number of this element, यानी कह रहा है अगर किसी भी एटम्स का इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन 287 है तो हमें बताना है कि इसका एटॉमिक नंबर कितना होगा। साफ साफ आपको दिख रहा है 17 होगा, आंसर आ गया इसका, ठीक है। उसके बाद कह रहा है to which of the following element would it be chemical similar, atomic number are given in parenthesis, ठीक है। कह रहा है 9 नाइट्रोजन का दे रखा है, फ्लोरीन का दे रखा है, उसके बाद पोटेशियम दे रखा है आपको, नहीं पोटेशियम, पोटेशियम <coughs> सॉरी पोटेशियम नहीं है वो, ठीक है। उसके बाद आपको ऑर्गन, आर्गन का दे रखा है यहाँ पे, पोटेशियम आपका क्या होता है, पी आपको फास्फोरस है ये, यहाँ पे आप देख लेंगे। एक परमाणु का इलेक्ट्रॉनिक विन्यास 287 है, इस तत्व के परमाणु संख्या क्या है, पहला आपको बता दिया 17 है, ठीक है। निम्न में से किस तत्व के साथ इसकी रासायनिक समानता होगी, यानी कौन सा ऐसा इनमें से तत्व होगा, यानी कौन सा परमाणु कहते हैं परमाणु ऐसा होगा जो उससे मैच खाता होगा, यानी इसका मतलब आप कैसे देखेंगे, परमाणु संख्या कोष्टक में दी गई है, कोष्टक में देने का मतलब ये, ठीक है। अब इसका मतलब भी मैं आपको समझा देता हूँ। देखो यहाँ पे इसका कहने का मतलब क्या है, अभी बताए थे आपको, ठीक है। इसका कहने का मतलब यहाँ पे क्या है, जैसे आपने जब इसको तोड़ा टू आठ दो आठ सात में तोड़ा, तो ऐसे ही आप जब इन सबको तोड़ेंगे तो कौन सा ऐसा इनमें से परमाणु होगा जिसके लास्ट में आपका कितना आएगा, आउटर मोस्ट सेल, यानी लास्ट का कोष्ठ कक्ष, कक्ष जिसे बोलते हैं आप कक्ष में, जिसके साथ कोष में, जिसको आप कोष बोलते हैं, कोष में किसके साथ इलेक्ट्रॉन होंगे, देखो यहाँ पे क्लियर कर लेते हैं, जिसका साथ है उसके तो दो पाँच आ जाएंगे, ठीक है, जिसके साथ है उसके कितने आ जाएंगे, दो पाँच आ जाएंगे, जिसका नौ है उसके क्या आ जाएंगे, दो सात आ जाएंगे, यानी एक तो ये मिल रहा है, यानी फ्लोरीन हो जाएगा। उसके बाद आप देख सकते हैं पंद्रह वाले का, पंद्रह वाले का दो, आठ और कितना आ जाएगा, पाँच आ जाएगा, ये हो नहीं सकता, ना ही पहला होगा, ना ही तीसरा होगा, ना ही चौथा होगा, आपका कौन सा वाला हो जाएगा, सेकंड वाला आपका यहाँ पे आंसर इसका हो जाएगा। तो दोस्तों इसी तरह से हमारा ये वीडियो पूरा कंप्लीट हो चुका है। आशा करता हूँ आपको वीडियो बहुत ज़्यादा पसंद आया होगा। सारे क्वेश्चन आपके मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, वीडियो को आपने अच्छे से नोट किए होंगे, क्वेश्चन अच्छे से नोट कर लीजिए और इनका सोल्यूशन भी अपने तरीके से कीजिए। अगर आपको फिर भी कोई डाउट होता है कमेंट करके ज़रूर बताएँ, आपकी पूरी हेल्प की जाएगी और इसका सोल्यूशन वीडियो जल्दी अपलोड कर देंगे हम कल शाम को या परसों शाम को, यानी मंडे इवनिंग तक हम इसको अपलोड कर देंगे, ठीक है। और अपने इस वीडियो को अपने दोस्तों फ्रेंड्स लोगों को सबको शेयर कीजिए। चैनल पर नहीं है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को भी प्रेस कर लें। मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो के साथ। Thank you.